हेलो फ्रेंड्स वेसी फिर्स्ट एर इन ओर्गेनिक केमिस्ट्री में शोर्ट कोश्चन की सिरीज में आज हम कवर करेंगे कोश्चन नमबर 18 कोश्चन नमबर 18 में पूछा गया है देखें, sodium, na+, ng2+, aluminum 3+, यह सारे आईसो इलेक्ट्रोनिक क्यों है क्योंकि इन में इलेक्ट्रोनों की जो संख्या है वो बिल्कुल समान है इसलिए इसे कहा जाता है आईसो इलेक्ट्रोनिक, राइट अगर लेकिन यहां पर यह बोला गया है कि sodium का size बड़ा क्यों है और aluminum 3+, का size छोटा क्यों है चलिए मैं आपको बताता हूं इसके पीछे का logic क्या है इस तरह के question अगर size related आते हैं तो आपको सबसे पहले करना क्या है सबसे पहले आप लिखेंगे उसका normal electronic configuration sodium plus, magnesium 2+, and aluminum 3+, ions के बारे में अगर हम देखें तो यहाँ पर आप पाएंगे sodium का atomic number होता है 11 और इसका जो normal electronic configuration होगा 2,8,1 यानि इसके outermost में से एक electron प्रेजेंट रहता है magnesium के outermost में 2 electron होता है और aluminum के valence cell में 3 electron होता है तो अगर हम यहाँ पर na plus में देखें तो एक electron यहाँ पर निकाल दिया गया plus का मतलब क्या है एक electron निकाल देना second यहाँ पर 2 plus लिखा हो है यानि 2 electron निकाल देना यहाँ पर 3 plus लिखा हो है यानि 3 electron निकाल देना यानि कि हम इनके valence cell में जो electron present थे वो 3 के 3 हमने निकाल दिये sodium में से 1, magnesium में से 2, aluminium में से 3 तो इसलिए आप देखेंगे आप इन तीनो आयन्स में जो electrons की संख्या है वो बिल्कुल समान है इसलिए हमने कहा था इसे ISO electronic क्योंकि आप देखेंगे इन तीनों में 10-10 electron है 2,810, 2,810, 2,810 लेकिन अगर आप proton की संख्या देखें तो proton की संख्या sodium में 11, magnesium में 12, aluminium में 13 यानि aluminium में proton की संख्या जादा है जिसके कारण effective nuclear charge बढ़ेगा और ये जो 10 electron है अब आप खुदी ज़रा सोचें कि 10 electron को यहाँ पर 13 proton खीच रहे हैं यहाँ पर 10 electrons को 12 proton खीच रहे हैं और यहाँ पर 10 electron को 11 proton खीच रहे हैं सबसे ज़रा कौन खीचेगा जहाँ पर ज़्यादा proton की संख्या होगी तो इसलिए aluminium में 13 proton है इसलिए ये 10 electrons को ज़्यादा तेजी से खीचेंगे इसलिए इसका size छोटा हो जाएगा यही explanation में भी लिखा होगा अगर आप देखें इसमें number of cells इन तीनों में बिल्कुल इक्वल होता है but sodium has 11 proton, magnesium and 12 proton and aluminium has 13 proton यानि इन में proton की संख्या में से aluminium में ज़्यादा है thus the effective nuclear charge in the case of sodium plus is least whereas in the case of aluminium 3 plus it is maximum क्योंकि इसमें maximum number of proton है on the account of this the electron will be attracted less strongly towards the nucleus in the case of sodium plus ion hence the size of sodium plus ion is maximum and that aluminium 3 plus ion is minimum क्यों? क्योंकि aluminium में आपने फैले से दिख ले है कि proton की संख्या ज़्यादा है और electron की संख्या सभी में same है तो इसलिए यह ज़्यादा तेजी से खीचेगा इसलिए इसका size छोटा होगा सोडियम का size बड़ा होगा क्योंकि इसमें कम संख्या में proton खीच रहें तस electrons को Thank you so much watching this video